Hello, Assalamu alaikum. In this video we are going to study the routes of drug administration. So routes of drug administration वो रूट है जिसके थ्रू हमारा जो ड्रग है वो बॉडी के अंदर एंटर होता है। ये हमारे पास दो तरीके के होते हैं, इंटीरल होता है और पैर एंटीरल होता है। इंटीरल वो रूट होता है जो जो डाइजेस्टिव ट्रैक को इस्तेमाल करे और पैर एंटीरल वो सारे मेथड्स होते हैं of the entry of drug जो कि डाइजेस्टिव ट्रैक को इसके अलावा जो कि है दूसरी चीज़ों को इस्तेमाल करके आए, जैसे कि इंजेक्शन के थ्रू या टॉपिकल जैसे कि क्रीम्स वगैरह एक्सटर्नल, या फिर इन्हेलेशनल जो कि हमारे पास इन्हेलर्स आ गए, एरोसोल आ गए वगैरह। तो इंटीरल जो हमारे पास होता है उसके हमारे पास तीन तरह के मेथड्स हैं, ओरल, सबलिंगुअल, बकल और रेक्टल। इन तीन चीज़ों से जो कि इन तीन तरीक़ों से हमारे पास हम ड्रग को एडमिनिस्टर कर सकते हैं। ओरल जो कि टैबलेट आपने स्वेलो कर ली, सबलिंगुअल और बकल ये है कि भाई आपने टंग के नीचे रखा तो वहीं पे जो कि पूरा एब्जॉर्ब हो गया, और रेक्टल ये है रेक्टम के अंदर जो कि है ड्रग इंट्रोड्यूस कराया गया। अब सबसे पहले ओरल की बात करते हैं। ओरल के एडवांटेजेस क्या है? कॉमन है, इजी है, सेफ़ है, कन्वीनियंट है, इकोनॉमिकल है और नो टेक्निक रिक्वायर्ड। जबकि डिसएडवांटेजेस ये हैं कि भाई गैस जी I T जो कि डिस्टर्ब होता है, अपर जी I T का अल्सर होता है, फर्स्ट पास इफेक्ट होता है। फर्स्ट पास इफेक्ट मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ा है, फर्स्ट में अगर आपने नहीं देखा तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। दूसरा फर्स्ट पास इफेक्ट रिवाइज करा देता हूँ कि फर्स्ट पास इफेक्ट का मतलब ये है कि भाई ड्रग के मेटाबॉलिज्म के बाद जो कि ड्रग की कॉन्सेंट्रेशन है रिड्यूस हो जाती है बहुत ज़्यादा, इससे पहले कि वो सिस्टमेटिक सर्कुलेशन के पास पहुँचे। कोऑपरेशन चाहिए होता है, अगर बच्चे को दे रहे हैं तो बच्चा जो कि है एक मेडिकेशन की कड़वाहट को बर्दाश्त करे वगैरह, तो ये सारे जो कि उसके डिसएडवांटेजेस हो गए। सबलिंगुअल क्या है? Sublingual place under the tongue and allowed to diffuse into capillaries network. बहुत फास्ट होता है, रैपिड एब्जॉर्प्शन होती है, रैपिड इफेक्ट होता है। फर्स्ट पास इफेक्ट की कहानी इसमें नहीं होती, वो ख़त्म हो जाती है। Action can be terminated, action जब दिल चाहे आप, अगर आपको कोई मसला हो रहा है तो आपने फ़ौरन से ड्रग थूक दिया और एक्शन इज़ टर्मिनेटेड। ईजी और सेफ़ होता है और कोई एक्सपर्ट टेक्निक की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अब इसके डिसएडवांटेजेस इसके भी यही है कि भाई कोऑपरेशन की ज़रूरत होती है, उसमें अगर कड़वाहट है या जो भी अजीब सा टेस्ट है उसको बर्दाश्त करना पड़ेगा। और irritation of oral mucus, oral mucus जो है हमारे पास उसकी इरिटेबिलिटी हो सकती है, सलाइवेशन ज़्यादा हो सकती है और पेशेंट अनकॉन्शियस पेशेंट्स में ये नहीं यूज़ हो सकता। इसी तरह से ओरल भी जो कि है अनकॉन्शियस पेशेंट में नहीं यूज़ हो सकता। रेक्टल, सपोसिटरी और एनिमा, जो ये दो जो कि हमारे पास हैं मेथड्स हैं दो या मेडिकेशंस हैं जो कि रेक्टल के अंदर यूज़ होती हैं। तो ये अनकॉन्शियस पेशेंट में यूज़ हो सकता है। Patient suffer from vomiting, patient जो में वॉमिटिंग हो रही हो उनमें आप इस्तेमाल कर दो, और बच्चों में जो कि पीडियाट्रिक्स हो गए उनमें हम जो कि ये मेथड यूज़ कर सकते हैं। डिसएडवांटेज इसके क्या है, रिक्वायर्स कोऑपरेशन और एम्बेरसमेंट होती है, और हमारे पास जो क्या है रेक्टल म्यूकोसा की इरिटेशन हो सकती है और इरेटिक एब्जॉर्प्शन हो सकती है, और रूट जो कि है रिलायबल नहीं है क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वहाँ से एब्जॉर्ब होके और कहीं आगे जाए, और हो सकता है जाए, हो सकता है नहीं भी जाए, और हो सकता है इन्फ्लेमेशन हो जाए। तो ये जो कि है एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस हो गए रेक्टल के। अब हम बात कर रहे हैं पैर इंटरनल इंटीरियल। पैरेंटेरल हमारे पास जो कि है कौन से मेथड्स होते हैं, इंजेक्शनेबल इंजेक्शंस कौन से कौन से होते हैं, इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुलर, इंट्राक्यूटेनियस, इंट्राडर्मल और इंट्राऑसियस, इंट्रा एपिरिटोनियल, Intraperitoneal और इंट्राथीकल, इंट्रावेंट्रिकुलर, Intraarticular. हमारे पास टॉपिकल हमारे पास क्या है, उसमें क्रीम्स आ जाती हैं और उसमें हमारे पास जो कि है डर्मल होता है और म्यूकोजल होते हैं, और इन्हेलेशन जो कि है गैसेस और हमारे पास एरोसोल और इन्हेलर्स। अब इंट्रावेनस, इंट्रावेनस के एडवांटेजेस पढ़ेंगे। इंट्रावेनस के एडवांटेजेस ये हैं कि भाई इमरजेंसी में यूज़ होता है, एक्यूरेट डोज होता है, रिलायबल होता है, हंड्रेड परसेंट भी ये होता है, और rapid action, slow infusion, infusion slow होती है, एक्शन फटाफट मिल जाता है, जैसे ही आप इंजेक्शन लगाते हो फ़ौरन आपको इफेक्ट पड़ना शुरू हो जाता है। इफ़ेक्टिव बहुत ज़्यादा है और irritant drug can be given. Irritant drug मतलब ऐसा ड्रग जो कि वैसे इरिटेंट है और ब्लड में आने में मतलब आप मेटाबॉलिज्म वगैरह ओरल के थ्रू इरिटेशन होती है तो आप नॉर्मली वेन के थ्रू उसको दे दो। और लार्ज वॉल्यूम ऑफ ड्रग भी दिया जा सकता है और जब दिल चाहे उसको स्टॉप भी कर सकते हो और रेगुलेट कर सकते हो। आप उसको अनकॉन्शियस पेशेंट में इस्तेमाल कर सकते हो, वॉमिटिंग नहीं होती, जीआई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। अब उसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं भाई, एक्सपेंसिव होता है और दूसरा एसेप्टिक प्रिकॉशंस, स्टेराइल स्टेरिलाइजेशन करानी पड़ती है और स्किन को साफ़ करना पड़ता है, और high risk of phlebitis, phlebitis का रिस्क जो कि है हाई हो जाता है, जो हमारे पास वेनस इन्फ्लेमेशन का रिस्क हाई होता है। सीरियस रैपिड साइड इफ़ेक्ट्स बहुत सारे हैं, सीरियस हैं, और जो कि है टेक्निक की ज़रूरत होती है कि भाई वेनस में जो कि इंजेक्शन, वेन में इंजेक्शन लगाना आसान नहीं होता। और अब बात करते हैं इंट्रामस्कुलर की। इंट्रामस्कुलर भी हमारे पास जो कि है किस किस में लगता है, डेल्टॉइड में लगता है, ग्लूटियस में लगता है, वेस्टस लेटरलिस में लगता है।
एडवांटेजेस क्या है? Accurate dose, reliable, rapid action, depot preparations. Depot preparation से मतलब ये है कि भाई जो हमारे पास डिपॉट इंजेक्शन होता है जो कि लॉन्ग टर्म रहता है बॉडी में, वो हम मस, मसल के अंदर लगाते हैं। इफेक्टिव होता है, use in unconscious patient, no vomiting, no GI side effect, only soluble preparations, technical होता है बहुत, और एसेप्टिक प्रिकॉशंस इसमें भी होते हैं। पेनफुल होता है क्योंकि मसल में जब इंजेक्शन लगता है तो वो इट हर्ट्स। इरिटेशन हो सकती है, इन्फ्लेमेशन हो सकती है, बहुत सारे रैपिड साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। Large volume can not be administrated. Sub intra subcutaneous या इंट्राक्यूटेनियस, तो उसमें क्या है हमारे पास एडवांटेजेस क्या है? सेल्फ इंजेक्शन, इंजेक्ट खुद कर सकते हैं, जैसे कि इंसुलिन को हम इंजेक्ट करते हैं सबक्यूटेनियस टिश्यू में, और रिलायबल होता है, कैन बी वेरीड, बहुत सारे तरीके के हो सकते हैं। डिसएडवांटेजेस क्या है? एब्जॉर्प्शन पुअर होती है क्योंकि हमारे पास वेसल्स नहीं होती सबक्यूटेनियस में ज़्यादा। Atrophy of subcutaneous fat, subcutaneous fat की एट्रोफी हो जाती है, साइज छोटा हो जाता है। इरेटिक एब्जॉर्प्शन होती है, irritation of subcutaneous tissue, subcutaneous tissue में इरिटेशन हो सकती है, लार्ज वॉल्यूम नहीं दे सकते और एक्शन स्लो होता है। और फिर इसके बाद है इंट्राडर्मल। इंट्राडर्मल जो कि हमारे पास इंजेक्शंस होते हैं वो स्किन के अंदर लगाए जाते हैं। टेस्ट डोज होता है, एलर्जिक स्किन टेस्ट होता है और टू सी द इम्यूनिटी होती है। तो ये हमारे पास तीन रीज़न से लगाया जा सकता है कि भाई किसी भी डोज को छोटे से अमाउंट में डालना हो और टेस्ट करना हो कि भाई ये डोज पेशेंट पे वर्क कर रहा है नहीं कर रहा, और दूसरा स्किन के एलर्जेंस को टेस्ट करना कि भाई स्किन इस चीज़ से एलर्जिक है नहीं है, और दूसरा अपनी इम्यूनिटी चेक करना। इंट्राथीकल, इंट्राथीकल हमारे पास जो कि है वो मेथड ऑफ इंजेक्शन है जिसमें हम इंजेक्शन डायरेक्टली स्पाइनल कैनाल में लगाते हैं। Into the spinal canal, use for spinal anaesthesia and chemotherapy. Chemotherapy और स्पाइनल एनेस्थीसिया के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इंट्रा आर्टिकुलर, इंट्रा आर्टिकुलर वो इंजेक्शन है जो कि डायरेक्टली आर्टिकुलर कहते हैं जॉइंट को, तो जॉइंट स्पेस के अंदर डाला जाता है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स और स्टीरॉइड्स जो कि इंजेक्शन है वो यूजुअली इन्फ्लेम्ड आर्टिकुलर जॉइंट्स के अंदर जो कि है एडमिनिस्टर किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है। इंट्राऑसियस, इंट्राऑसियस वो इंजेक्शंस हैं जो कि बोन्स के अंदर लगाए जाएं, into the bone marrow, bone marrow के अंदर इंजेक्शन, इन्फ्यूजन और एस्पिरेशन। तो यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं, इसके अंदर आपको दिखाया हुआ है कॉर्टेक्स को क्रॉस किया, इनर स्पंजी लेयर को क्रॉस किया और फिर बोन मैरो में जो कि इंजेक्ट कर दिया गया। इंट्रावेनस एसेस, अब क्या होता है कुछ पेशेंट्स में इंट्रावेनस एसेस जो कि है पॉसिबल नहीं होता, तो हम क्या करते हैं इंट्राऑसियस जो कि है Intraosseous वाला मेथड अप्लाई करते हैं। इसमें क्या होता है, जो हमारा बोन मैरो है वो अपनी सारी जो कि है चीज़ें जो कि है वेन के अंदर ड्रेन करता है। तो जब आप उसमें इंजेक्शन डालते हो, जो आपका डोज होता है, जो आपका ड्रग होता है वो डालते हैं, तो वो सीधा वेनस सिस्टम के अंदर पहुंच जाता है। इंट्रावेनस एक्सेस जहाँ पे पेशेंट्स में डिफ़िकल्ट होता है तो वहाँ हम इंट्राऑसियस मेथड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये भी बड़ा मुश्किल मेथड है और पेनफुल होता है। Intraperitoneal injected into the peritoneum, infusion और इंजेक्शन पेरिटोनियल डायलिसिस के अंदर जो कि हम इसको यूज़ करते हैं। Intravesicular into the urinary bladder, urinary bladder के अंदर अगर आप डायरेक्टली इंजेक्शन डालोगे तो उसको इंट्रावेसिकुलर कहते हैं। Intracardiac injected directly to the heart, कोई भी ड्रग को डायरेक्टली हार्ट में इंजेक्ट करना। Intra arterial into an artery, artery के अंदर जो कि हम जिसे हम कॉमनली कहते हैं नस की जो कि है इंजेक्शन लगा रहे हैं, उसमें वैसे वेन की भी डाल देते हैं, नस की इंजेक्शन, वेन हो आर्टरी हो, उससे हम हमें ज़्यादा कंसर्न नहीं होता। Transdermal, Transdermal हमारे पास क्या है, ये हमारे पास अब आ, आ, आ गया है टॉपिकल का टॉपिक, जिसके अंदर Transdermal क्या है, एडवांटेजेस उसके क्या है कि भाई लोकल इफेक्ट्स होता है, सिस्टमेटिक इफेक्ट्स होता है, कन्वीनियंट होता है, नो टेक्निक रिक्वायर्ड। आप डर्म के ऊपर जो कि ड्रग अप्लाई करते हो, उसके डिसएडवांटेजेस क्या है, एलर्जी हो सकती है, इरेटिक एब्जॉर्प्शन हो, हो सकती है। ट्रांसम्यूकोजल क्या है, आप म्यूकस के अंदर जो कि है ड्रग डालते हो, आप म्यूकस नहीं नेज़ल कैविटी के अंदर डालते हो ताकि म्यूकोजल मेम्ब्रेन के थ्रू एब्जॉर्ब हो सके, डिफ्यूजन थ्रू आप mucosal membrane, mucous membrane. Local effects होता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन हाई यूज़ होती है, और डिसएडवांटेजेस क्या है, लोकल एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है और सिस्टमेटिक इफेक्ट में अकर। इनहेलेशन क्या है, इनहेल करना डायरेक्टली लंग्स के अंदर गैस को, एरोसोल को या फिर किसी पाउडर को। और एडवांटेजेस क्या हैं इसके, एडवांटेजेस हैं हमारे पास एब्जॉर्प्शन फटाफट हो जाती है, excreted from lungs, controlled admin और मिनिमम सिस्टम सिस्टेमिक साइड इफ़ेक्ट, कम से कम साइड इफ़ेक्ट होता है, एब्जॉर्ब बाय लंग्स हो जाता है, एक्सक्रीटेड फ्रॉम लंग्स भी हो जाता है और एब्जॉर्प्शन फास्ट होती है, इफ़ेक्ट भी फास्ट होता है इसका। डिवाइस रिक्वायर्ड, डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है, थोड़ा सा टेक्निकल होता है और एब्जॉर्प्शन इरेटिक हो सकती है और irritation of bronchial tract, bronchial tract जो है हमारा इरिटेट हो सकता है। तो ये जो कि हमारे पास हो गया लंग्स में। अब जो क्या है डोजेज फॉर्म जो हम पहले पढ़ चुके हैं तो इसको वापस रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हम लेक्चर को एंड करते हैं। तो ये थे हमारे पास जो कि है Enteral और parenteral दो classification of the drug administration, RODA, route of the drug administration. So यहाँ पे lecture ख़त्म होता है। Thank you so much for watching. Please hit that subscribe button and like the video if you like it, dislike the video if you think it's not as good as it as it could be. And thank you for watching. Allah Hafiz.